हाय, मेरा नाम है प्रीति और स्वागत है आपका मेरे चैनल जज्बा में। देखिए, परफेक्ट तो कोई भी नहीं है। हम सब कभी ना कभी कुछ ना कुछ बेवकूफ़ियाँ ज़रूर करते हैं, कुछ ना कुछ कमियाँ हम में ज़रूर होती हैं, हम कुछ ना कुछ गलतियाँ ज़रूर करते हैं, बट हम अपनी बेवकूफ़ियों को, अपनी कमियों को, अपने मिस्टेक्स को सुधारते हैं, उस पर हम वर्क करते हैं, उसे ठीक करने की कोशिश करते हैं और यही हमारी समझदारी है। बट कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कभी भी अपनी बेवकूफ़ियों को, अपनी कमियों को दूर नहीं करते हैं, उसे ठीक करने की कोशिश नहीं करते हैं और कभी-कभी तो वो उस चीज़ को रियलाइज़ भी नहीं करते और रियलाइज़ करते भी हैं तो भी वो वही चीज़ें बार-बार करते हैं। लोगों में सबसे पहले वो लोग आते हैं जो कि दूसरों को बेवकूफ़ समझते हैं और ख़ुद को बहुत समझदार मानते हैं। उन्हें लगता है कि सब कुछ बस उन्हें पता है, हर किसी में बस कमी ढूंढते रहते हैं और ख़ुद की कमियों को कभी नहीं देखते। दुनिया भर की सारी गलतियां वो खुद करते हैं, लेकिन सीख और नसीहत दूसरों को देते हैं। इन्हें लगता है कि ये बहुत महान या फिर बहुत समझदार है, बट एक्चुअल में ये बेवकूफ़ होते हैं। अपनी गलतियों को ना देखना और दूसरों में कमियां निकालते रहना, ये भी बेवकूफ़ी ही कहलाती है। ऐसी कैटेगरी में सेकंड लोग वो हैं जो कि सिर्फ बड़े-बड़े सपने देखते हैं, बट उन सपनों को पूरा करने के लिए एफर्ट कुछ भी नहीं डालते। पाना तो बहुत कुछ चाहते हैं, लेकिन करना कुछ नहीं चाहते। अपना टाइम बस ऐसे ही वेस्ट करते हैं और अपने आप को किस्मत के भरोसे छोड़ भी देते हैं। उन्हें लगता है कि अगर किस्मत में होगा तो उन्हें वो चीज़ ज़रूर मिलेगी। बिना काम के बस किस्मत के भरोसे ही पड़े रहते हैं, या फिर जब उन्हें कोई चीज़ नहीं मिलती है तो किस्मत को कोसते रहते हैं। उन्हें लगता है कि वो काफ़ी कुछ डिज़र्व करते हैं, बट उनका लक ख़राब है, लक उनका उनको धोखा दे देता है। लाइफ से कभी भी सीख नहीं लेते, कभी भी अलर्ट नहीं होते हैं और ना ही वो लाइफ को लेकर कभी भी कॉन्शियस होते हैं, बस एक गलतफहमी में जी रहे होते। नेक्स्ट, ऐसे लोग जो बिना सोचे समझे एक्साइटेड होकर के या फिर जल्दबाजी में या यूँ कहूँ गुस्से में आकर कोई भी डिसीज़न ले लेते हैं, अपना अच्छा बुरा नहीं सोचते हैं। उन्हें किसी भी चीज़ को करने की बहुत ही जल्दी मची होती है। या फिर ऐसे लोग जो दूसरों का देखकर काम करते हैं और वैसा ही रिज़ल्ट पाना चाहते हैं, बट जब वैसा रिज़ल्ट नहीं आता है तो बाद में वो पछताते हैं। जब उनके हाथ में कुछ भी नहीं आता है तो वो काफ़ी सैड हो जाते हैं और यही चीज़ें वो अपनी लाइफ में कई बार करते हैं। जो बेवकूफ़ होते हैं वो हर जगह बस अपनी ही तारीफ़ करते रहते हैं, अपना खुद का गुणगान करते रहते हैं। अपनी हर चीज़ को हाईलाइट करना उन्हें बहुत अच्छा लगता है।
कभी भी कहीं भी कोई भी मिल जाए बस वो शुरू हो जाते हैं। ऐसे लोग कभी चुप नहीं रहते हैं, हर वक्त बोलते रहते हैं और दूसरों की सुनना तो उन्हें जैसे आता ही नहीं है। हर वक्त शो ऑफ करना इनकी हैबिट होती है। इन्हें लगता है कि जो है बस यही है। ऐसे लोगों का काफ़ी मजाक भी बनता है, लोग पीठ पीछे काफ़ी कुछ इन्हें कहते भी हैं, बट इन्हें इस चीज़ का बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं होता है, क्योंकि इन्हें दूसरों की फीलिंग्स कभी भी समझ नहीं आती है। दूसरों के थॉट्स, दूसरों को समझना इन्हें आता ही नहीं है। आपके आसपास भी ऐसे लोग ज़रूर होंगे, आप भी ऐसे लोगों से ज़रूर मिलते होंगे, कोई ना कोई तो आपके आसपास ऐसा ज़रूर होगा। आप क्या सोचते हैं ऐसे लोगों के बारे में? मुझे कमेंट करके बताइए कि आप मेरी बात से कहाँ तक एग्री हैं। क्या आपको भी ऐसे लोग मिलते हैं? वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब करिए। मिलती हूँ अगले वीडियो में। Have a nice day, bye bye.